आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम है jitendra kumar सिंह और ट्रिकी maths family में आप सभी का स्वागत है। आज के इस सेशन में, मैथ के इस सेशन में हम बात करेंगे Train का part 2 का। Train से रिलेटेड part 1 में मैंने बहुत ही अच्छे ढंग से बेसिक प्लस कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कंप्लीट करा दिए हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन से जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि उस पार्ट को देखिए ताकि इस पार्ट को भी आपको अच्छी ढंग से समझ में आ सके और ये जो पोर्शन है Train का पोर्शन अच्छी ढंग से आपका कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तो चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो इस सेशन में हम लगाएंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्लस देखेंगे कि कैसे बहुत ही आसानी से, बहुत ही सिंपल शॉर्टकट मेथड से अच्छे से क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो देखिए, जैसे कि आपको पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा, दो रेलगाड़ियां जिसकी लंबाई 400 मीटर और 600 मीटर है, समानांतर पटरी पर क्रमशः 52 किलोमीटर प्रति घंटा और 38 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से विपरीत दिशा में जा रही है, वे कितने समय में एक दूसरे को पार कर जाएगी। क्वेश्चन आपको समझ में आया? चलिए क्वेश्चन को मैं और एक बार रिपीट कर देता हूँ और मेन पॉइंट जहाँ पे आपको रुकना है और समझना है उस पॉइंट को दिखाता हूँ इस तरह के क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन है, दो रेलगाड़ी है जिसकी लंबाई 400 मीटर और 600 मीटर है, ठीक है, समानांतर पटरी पर, कैसे समानांतर पटरी पर क्रमशः 52 किलोमीटर प्रति घंटा और 38 किलोमीटर प्रति घंटा चाल से विपरीत दिशा में, देखिए ये मेन पॉइंट है, विपरीत दिशा में। इसका बोलने का मतलब क्या है, मान लेते कि एक Train ऐसे अगर जा रहा है तो दूसरा Train ऐसे जा रहा है, इस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है, विपरीत दिशा में जा रही है, वे कितने समय में एक दूसरे को पार कर जाएगी, ठीक है, कितने समय में, आपसे क्या पूछा, टाइम पूछा है, ठीक है। तो आप बताइए टाइम निकालने का फॉर्मूला मैंने क्या बताया था, तो टाइम बटा निकालने का फॉर्मूला जो होता है, टाइम इक्वल टू क्या हो जाएगा, टाइम इक्वल टू हो जाएगा Distance बाय स्पीड, यही होगा। तो आपको क्या क्या चाहिए, तो पहला तो आपको Distance चाहिए, ठीक है, दूसरा क्या चाहिए, स्पीड चाहिए, तभी आप टाइम निकाल सकते हैं। आपसे टाइम ही पूछा है तो Distance कैसे निकालेंगे, तो देखिए मैंने प्रीवियस वीडियो में अच्छे से समझाया है कि Distance कैसे निकालेंगे, Distance होता क्या है, ठीक है, उसके बाद सापेक्ष चाल होता है क्या है, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे आपको करके दिखाता हूँ, अगर आपको सीखना है तो part 1 देखिए, जो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो Distance यहाँ पर क्या हो जाएगा, Distance जो हो जाएगा दोनों रेलगाड़ी का जो लंबाई है उसी का योग जो होगा यहाँ पे Distance होगा, तो यानी 400, ठीक है, एक रेलगाड़ी की लंबाई 400, दूसरा कितना 600, ठीक है, यानी 1000 हो गया। चलिए, और स्पीड क्या हो जाएगा, तो स्पीड चूंकि, चूंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, विपरीत दिशा में दोनों Train जा रहा है, ठीक है, विपरीत दिशा में जा रहा है, यानी दोनों का जो चाल होगा वो क्या होगा, जुड़ कर आएगा, यानी एक है 52 किलोमीटर प्रति घंटा प्लस दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा है आपका 38 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो बस हो गया, ये रहा आपका Distance और ये रहा आपका स्पीड। तो लिखिए, तो जोड़ के लिखेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, 1000, ठीक है, 1000 बट्टा समय क्या हो जाएगा, समय हो जाएगा आपका 90, ठीक है। तो अब इसको काटिए, तो काटेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा। अच्छा, और एक चीज़ ध्यान दीजिए, यहाँ पे आपका जो Distance है वो किस में है, मीटर में है, जबकि आपका स्पीड किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी स्पीड को भी मीटर प्रति सेकंड में बदलना है, तो मीटर प्रति सेकंड को, इस स्पीड को मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा, पाँच बट्टा अठारह से गुना, तो कर लीजिए पाँच पाँच बट्टा अट्ठारह से गुना, तो अट्ठारह से काट काटेंगे नब्बे को कितने बार में, अट्ठारह पच्चे नब्बे, मतलब पाँच बार में, ठीक है। तो आगे सॉल्व कीजिए तो क्या हो जाएगा, चलिए तो पाँच से काटिए पाँच दुगुनी दस, यहाँ पे हो गया दो सौ, फिर पाँच से कटेगा ये दो सौ कितने बार में, चालीस बार में, इसका मतलब हो जाएगा आपका राइट आंसर चालीस सेकेंड, ठीक है। चालीस सेकेंड में ही क्या हो जाएगा, चालीस सेकेंड में वो जो है आपका जो टाइम होगा, जो कि आपको निकालने के बोला है कि कितने समय में वो एक दूसरे को पार करेंगी, तो 40 सेकेंड में वो एक दूसरे को पार कर जाएंगी। ये हो जाएगा आपका राइट आंसर। जहां भी ऑप्शन दिखे टिक कीजिए और आगे बढ़िए। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं और देखते हैं कि हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो देखिए अगला क्वेश्चन है, दो समान लंबाई की रेलगाड़ियाँ की चाल क्रमशः 67 किलोमीटर प्रति घंटा और 41 किलोमीटर प्रति घंटा है। समानांतर पटरी पर विपरीत दिशाओं में चलते हुए एक दूसरे को एक पूर्णांक एक बट्टा दो मिनट में पार कर जाती है। तो प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई क्या है आपको बताना है, ठीक है। इस क्वेश्चन में अगर आप ध्यान देंगे तो आपको क्या पूछा है, आपसे पूछा है बताइए कि प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर भी जो गिवन है पहले तो आप उसको लिख लीजिए, ठीक है, उसके आगे मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पर गिवन क्या क्या है, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे टाइम दिया हुआ है जब एक दूसरे को वो पार करती है, तो टाइम इक्वल टू कितना गिवन है पहले वो लिख लीजिए। टाइम है कितना, एक पूर्णांक एक बट्टा दो मिनट, यानी कि इसको हम नब्बे मिनट बोल सकते हैं। आपका है एक पूर्णांक एक बट्टा दो, इसका मतलब क्या हो गया, ये तो एक मिनट मतलब हो गया साठ, ये हो गया साठ के बराबर और ये तीस के बराबर, यानी हो गया नब्बे सेकेंड, ठीक है। टाइम आपका कितना हो गया नब्बे सेकेंड, ये गिवन है। और क्या क्या गिवन है देखिए, और एक चीज गिवन है, स्पीड गिवन है। स्पीड जो है कितना है, पहला रेलगाड़ी का 67 किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरे का 41 किलोमीटर प्रति घंटा। चूंकि दोनों एक दूसरे का ऑपोजिट में जा रहा है ना इस तरह से, यानी जो स्पीड है वो जुड़ के आएगा, तो 67, 67 प्लस कितना, प्लस 41, ठीक है, इक्वल टू कितना हो जाएगा, जोड़ लीजिए तो जोड़ेंगे तो सात एक आठ, ठीक है, सात एक आठ और छः चार दस, मतलब एक सौ आठ, कितना हो गया एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा, 108 किलोमीटर प्रति घंटा। लेकिन देखिए समय किस में है, सेकंड में है, तो इसको भी आप मीटर प्रति सेकंड में, इस स्पीड को भी मीटर प्रति सेकंड में बदल लीजिए। ये अभी तो किलोमीटर प्रति घंटा है, मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पाँच बट्टा अट्ठारह से हम क्या करेंगे, गुना करेंगे, ठीक है। तो कीजिए, तो अट्ठारह से कटेगा कितने बार में, देखिए देखिए फिलहाल इसको काटने का कोई ज़रूरत नहीं है, है ना, ये पूरा कटेगा भी नहीं, तो इसको फिलहाल ऐसे ही छोड़ दीजिए, ठीक है। अब देखिए आपके पास क्या है, टाइम है, आपके पास क्या है, आपके पास स्पीड है, ठीक है। आपसे पूछा क्या है, आपसे पूछा है प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी, तो बेसिकली हम बोल सकते हैं कि आपसे पूछा है डिस्टेंस, एक तरह से आपको आपसे डिस्टेंस पूछा है, तो डिस्टेंस इक्वल टू क्या होता है वो यहाँ पे लगा लीजिए रिलेशन। डिस्टेंस इक्वल टू हो जाएगा स्पीड इनटू, ठीक है, टाइम।
ठीक है, ये हो जाएगा। Distance इक्वल टू क्या हो जाएगा, स्पीड इंटू टाइम। तो देखिए आपके पास क्या क्या है, आपके पास स्पीड है और टाइम है, ठीक है। तो स्पीड है और टाइम है तो Distance निकाल सकते हैं। तो लेकिन यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि एग्जैक्टली ये जो Distance है वो क्या हो जाएगा। तो देखिए मैंने आपको पहला क्वेश्चन में बताया कि Distance बराबर हो जाएगा दोनों train की लंबाई, ठीक है, एक दूसरे को पार कर रही है, इसीलिए Distance क्या लेंगे हम, दोनों train का लंबाई। तो दोनों train का लंबाई बराबर क्या हो जाएगा, मान लेते हैं एक, एक train का लंबाई जो है, एक train का लंबाई, ठीक है, एक train का लंबाई अगर एल है तो दो का कितना हो जाएगा, टू एल हो जाएगा, टू एल हो जाएगा ना। तो Distance इक्वल टू हम लिखेंगे यहाँ पे two L equal to speed आपका कितना है, देखिए स्पीड आपका है कितना निकाले थे आपने, Distance जो है वो आपका आया था 108 गुना, ठीक है, पाँच बट्टा अट्ठारह, यही आया था, ठीक है। उसके बाद अब देखिए टाइम कितना था आपका, टाइम जो था आपने निकाला था 90, निकाला नहीं था, क्वेश्चन में दिया हुआ है एक पूर्णांक एक बट्टा दो मिनट, यानी नब्बे मिनट, सॉरी नब्बे सेकंड, मिनट को आपने सेकंड में बदला था, ठीक है। बस इसको सॉल्व कीजिए, तो सॉल्व करेंगे तो अट्ठारह पच्चीस कितना बार कटेगा, पाँच बार में नब्बे। उसके बाद आगे सॉल्व कीजिए तो आगे सॉल्व करेंगे तो दो से कट जाएगा ये कितना बार में, एक सौ आठ, दो पंचे दस, दो चौके आठ, ठीक है। तो बस एल इक्वल टू आपका कितना आया, चौवन गुना पाँच गुना पाँच, ठीक है, कीजिए, इसका आंसर क्या आ जाएगा। तो जैसे आप इसको गुना करेंगे तो आपका हो जाएगा यहाँ पे, तो जैसे आप गुना करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा चौवन गुना पाँच गुना पाँच, यानी हो गया आपका one three one three five zero, ठीक है, मीटर। किसमें आएगा आपका आंसर, मीटर में, ठीक है। गुना कीजिए ना, चौवन गुना पाँच कितना हो जाएगा आपका, पाँच चौक बीस और पच्चीस पच्चीस, यानी two seven zero into five, तेरह सौ पचास, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा। तो जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, तेरह सौ पचास मीटर, जो एक train का लंबाई होगा, ठीक है, वो क्या होगा, तेरह सौ पचास मीटर। I hope आपको समझ में आया होगा। देखिए मैंने बहुत रिलेशन दिखाकर अच्छे ढंग से आपको समझाने का प्रयास किया है, जिसकी वजह से यहाँ पर टाइम थोड़ा लग रहा है, ठीक है। आप खुद से करेंगे तो बस बहुत से स्टेप है जिसको आप स्किप करेंगे और फटाफट आप कर सकते हैं इसको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, 500 मीटर तथा 300 मीटर लंबाई की दो रेलगाड़ी क्रमशः सैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा तथा पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से समानांतर पटरी पर समान दिशा में जा रही है, ठीक है। कितने समय में दोनों एक दूसरे को पार कर जाएगी? यहाँ पे आपको समझना है क्या है, समान दिशा में, मतलब एक अगर इस दिशा में जा रहा है तो दूसरा भी उसी दिशा में जा रहा है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था ऐसे में सापेक्ष चाल क्या हो जाएगा, जब सेम दिशा हो तो दोनों का स्पीड क्या करेंगे, मान लेते हैं एक का स्पीड वन है तो दूसरे का स्पीड टू है, तो दोनों का आपस में क्या कर लेंगे, घटा लेंगे, वही हो जाएगा आपका फाइनल स्पीड, ठीक है। चलिए इस कॉन्सेप्ट को मैंने सिखा चुक, मैंने part वन में बता दिया है, यहाँ पर बस यूज़ करना है। चलिए कैसे यूज़ करेंगे इसको, तो देखिए यहाँ पे तो आपसे क्या पूछा है कि दोनों एक दूसरे को दूसरे को पार कर जाएगी कितने समय में, आपसे समय पूछा है, मतलब टाइम पूछा है, तो टाइम इक्वल टू क्या, फिर से डिस्टेंस बाय स्पीड, यही होगा डिस्टेंस बाय स्पीड। तो चलिए डिस्टेंस निकाल लीजिए, डिस्टेंस क्या है, दोनों train का लंबाई होता है, ठीक है, तो कितना है 500, ठीक है, प्लस कितना 300, ठीक है, और आपको स्पीड चाहिए, स्पीड इक्वल टू कितना हो जाएगा, तो देखिए दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं, इसीलिए क्या करेंगे दोनों को घटा के लिखेंगे, तो एक है पैंसठ, ठीक है, किलोमीटर प्रति घंटा और एक सैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रहा है, मतलब दोनों के बीच का अंतर कितना हो जाएगा, घटा के जब लिखेंगे एक दूसरे से तो हो जाएगा आपका कितना, घटा लीजिए इसको तो आ जाएगा आपका अट्ठारह, है ना, अट्ठारह, लेकिन देखिए किसमें, किलोमीटर प्रति घंटा में है, ठीक है, लेकिन आपका स्पीड जो है वो किसमें है, मीटर प्रति सेकंड में। तो इस किलोमीटर प्रति घंटा का जो स्पीड है इसको मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पाँच बट्टा अट्ठारह से गुना यानी कर जाएगा, तो बचा आपका पाँच मीटर प्रति सेकंड, पाँच मीटर पर सेकंड, ठीक है। बस आप इस रिलेशन पर रख दीजिए, आपका आंसर आ गया। आई होप आप खुद से कर सकते हैं इतना, ठीक है। चलिए आप रख के बताइए कितना आंसर आता है, कमेंट में लिखिए, ठीक है, मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई जरूर देता हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। तो देखिए अगला क्वेश्चन है, दो रेलगाड़ियां ए तथा बी एक ही बिंदु से एक ही समय पर आरंभ होकर क्रमशः 60 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 72 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक ही दिशा में जाती है। यदि प्रत्येक रेलगाड़ी की लंबाई चौ सॉरी 240 मीटर हो तो बी द्वारा ए को पार करने में कितना समय लगेगा। ये क्वेश्चन बिल्कुल मैं नहीं करवाने वाला क्योंकि अब पहला क्वेश्चन ही इस तरह का था, ठीक है। आपको बताना है कि इसका आंसर एग्जैक्टली क्या आएगा, ठीक है। चलिए कमेंट बॉक्स में लिखिए इसका आंसर क्या होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है 120 मीटर तथा 90 मीटर लंबी दो रेलगाड़ियां क्रमशः 80 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 55 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक दूसरे की ओर समानांतर पटरी पर दौड़ रही है। यदि उनके बीच की दूरी 90 मीटर हो तो वे कितने समय बाद एक दूसरे को पार कर जाएंगी। थोड़ा सा चेंजेस है इसमें, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, ठीक है। बहुत कोई कंफ्यूज हो गए होंगे, देखिए मैं बताता हूँ, कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन क्या है, चलिए मैं और एक बार रिपीट करता हूँ। 120 मीटर और 90 मीटर लंबी दो रेलगाड़ियां क्रमशः 80 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 55 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक दूसरे की ओर समानांतर पटरी पर दौड़ रही है। यदि उसके बीच की दूरी 90 मीटर हो तो वे कितने समय बाद एक दूसरे को पार करेंगी। फिर से आपसे टाइम ही पूछा है, पहला तो टाइम पूछा है, जहाँ पे टाइम निकालने के लिए आपको डिस्टेंस और स्पीड चाहिए। तो बताइए कि एग्जैक्टली डिस्टेंस होगा क्या, डिस्टेंस क्या होगा। तो मैंने आपको बताया था दोनों ट्रेनों की लंबाई, ठीक है, वो तो होगी, लेकिन एक कॉन्सेप्ट है जो कि आपको यहाँ पर जानना पड़ेगा। वो कॉन्सेप्ट क्या है तो ध्यान दीजिए।
सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट है कि चूंकि जो Train है, एक Train कैसे जा रही है, ऐसे जा रही है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन में क्या है, 120 मीटर लंबी और 90 मीटर लंबी दो रेलगाड़ी क्रमशः 80 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 55 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक दूसरे की ओर, ठीक है, मतलब एक दूसरे की ओर मतलब क्या, ऑपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। तो एक Train ऐसे जा रही है और एक Train इधर से इस तरह से जा रही है, लेकिन लेकिन दोनों के बीच में एक Distance भी है। वो Distance कितना का है, यहाँ से लेके यहाँ तक का बीच का जो Distance है दोनों के बीच में वो कितना है, 90 मीटर। तो आप बताइए जब एक दूसरे को वो पार करेगा तो क्या होगा, इस Train का लंबाई प्लस 90 मीटर प्लस इस Train का लंबाई, उसको पार करना पड़ेगा तभी तो एक दूसरे को क्रॉस करेगा, ठीक है। तो इसलिए Distance क्या हो जाएगा, दोनों ट्रेनों का लंबाई जो कि कितना है 120, फिर कितना है एक नब्बे, ठीक है, और दोनों के बीच में Distance कितना, ये जो 90 है ये भी आपस में ऐड हो जाएगा और यही बन जाएगा आपका फाइनल Distance, ठीक है, जिसको पार करना है, ठीक है, हो गया। अब निकालना क्या है स्पीड, तो स्पीड तो आपको पता ही है, चूंकि दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है इसीलिए जो स्पीड है वो क्या होगा, जुड़ जाएगा, यानी 80 प्लस कितना 55, ठीक है। फिर से देखिए ये जो है पूरा किसमें मीटर में है, जबकि ये किसमें है किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो इसको भी आपको मीटर प्रति सेकंड में बदलना पड़ेगा, ठीक है। आप इसको जोड़ लीजिए पहले, तो 80 और 55 कितना हो गया 135, 135, ठीक है। अब इसको मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पाँच बट्टा अट्ठारह से पाँच बट्टा अट्ठारह से गुना, ठीक है, यही हो जाएगा आपका फाइनल स्पीड जो कि मीटर प्रति सेकंड में आपको मिलेगा। बस इसी जो भी आपको मिला Distance और ये जो स्पीड मिला इस यहाँ पर रखिए, आपका आंसर आ गया, ठीक है। चलिए मैं करके दिखाता हूँ। तो Distance कितना होगा सबको जोड़ लीजिए, तो 120 90 प्लस 90 मतलब 180 और 120 मतलब हो गया यहाँ पर 300। Distance क्या होगा 300 बट्टा आपका स्पीड कितना हो जाएगा, तो स्पीड देखिए तो 135, 135 गुना पाँच बट्टा अट्ठारह, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व कर लीजिए। इसको जैसे ही सॉल्व करेंगे तो आपका फाइनल आंसर कितना आ जाएगा, करके देखिए आप। तो इसको जैसे ही सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए मैं इस आंसर को इधर लिख देता हूँ, ठीक है, मैं इधर इधर लिख देता हूँ। आपका क्या बना था पूरा, आपका बना था इक्वेशन तीन सौ बट्टा एक सौ एक सौ पैंतीस गुना, ठीक है, पाँच बट्टा अट्ठारह, ठीक है। इसको सॉल्व कीजिए अब, तो जैसे इसको सॉल्व करेंगे तो सिंप्लीफाई कीजिए तो हो जाएगा तीन सौ गुना अट्ठारह बट्टा एक सौ पैंतीस गुना पाँच, यही होगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व कीजिए, तो इसको जैसे ही सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा आठ सेकेंड, ठीक है, आठ सेकेंड मतलब ये जो टाइम होगा जिसमें क्या होगा वो जो मतलब दोनों ट्रेनें एक दूसरे को पार कर जाएंगी, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखते हैं कि हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो देखिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, एक रेलगाड़ी की लंबाई दूसरे रेलगाड़ी की लंबाई का पाँच बट पाँच बट्टा चार है तथा वे दोनों एक दूसरे को क्रमशः सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटा तथा तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से समान दिशा में जा रही है, ठीक है। यदि वह एक दूसरे को दो मिनट में पार कर जाती है तो तो अधिक लंबाई की रेलगाड़ी की लंबाई क्या है आपको बताना है, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आया? देखिए क्वेश्चन बिल्कुल वैसा ही है, थोड़ा सा चेंजेस है, ठीक है। चलिए मैं दिखाता हूँ कैसे करेंगे इसको भी। तो सबसे पहले जो आपको समझना है, यहाँ पे दो रेलगाड़ी है, ठीक है। तो बता रहे कि जो एक रेल, जो दूसरा रेलगाड़ी की जो लंबाई है वो पहले का पाँच बट्टा चार है, ठीक है। तो आप मान लीजिए कि जो फर्स्ट रेल है, ठीक है, जो फर्स्ट वाला train है, ठीक है, फर्स्ट train है उसकी लंबाई एल है, मान लीजिए उसकी लंबाई एल है, तो जो सेकंड होगा, ठीक है, उस train का लंबाई क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा फाइव एल बाई फोर इतना हो जाएगा, ठीक है। तो Distance क्या हो जाएगा, तो Distance दोनों को जोड़ के लिखेंगे हम, तो Distance इक्वल टू हो जाएगा L plus five L by four. Solve कर लीजिए इसको, तो क्या लिखेंगे हम, देखिए यहाँ पे हो जाएगा आपका four L plus five L by four, यानी कि हम बोलेंगे नाइन एल बाई फोर, ये हो जाएगा आपका Distance, ठीक है। यह मिल गया आपको, Distance मिल चुका, ठीक है। आगे, अब आगे देखिए, अब देखिए Distance आपको क्या मिला, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, Distance इक्वल टू आपको मिल चुका है कितना, नाइन एल बाई फोर, ठीक है। अब देखिए आपसे पूछा क्या था, अधिक जो लंबी रेलगाड़ी है उसकी लंबाई क्या है, तो आप देखिए लंबाई यानी Distance, बेसिकली आपसे Distance ही पूछा है, तो Distance इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम। तो आपको स्पीड भी चाहिए, टाइम भी चाहिए, Distance तो आपके पास है, ठीक है। तो स्पीड कितना हो जाएगा, स्पीड देखिए, तो देखिए दोनों train जो है एक दूसरे के क्या ऑपोजिट है, एक तरफ ही चल रहा है, एक दूसरे के ऑपोजिट या एक ही दिशा में चल रहा है। तो देखिए वे एक दूसरे को दो मिनट, अच्छा क्या दिया हुआ है वो जो चाल कितना है, देखिए सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटा तथा तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से समान दिशा में जा रही है, मतलब एक ही दिशा में। बोलने का मतलब है एक अगर ऐसे जा रहा है तो दूसरा भी ऐसे जा रहा है, तो समान दिशा में जा रहा है, इसका मतलब क्या होगा, दोनों जो स्पीड है वो आपस में क्या होगा, घट के आएगा। तो तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा और एक सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटा, यानी घटा के लिखिए तो कितना हो जाएगा, छत्तीस है ना, छत्तीस किलो, किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। लेकिन आपको फिर से देखना है कि यहाँ पर जो आपका स्पीड है, स्पीड कितना, अच्छा स्पीड तो ये छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, जो टाइम है, टाइम क्या है देखिए, टाइम है आपका कितना में, दो मिनट में, ठीक है, दो मिनट में, है ना। तो दो मिनट में पार कर रहा है, यानी हम बोल सकते हैं दो मिनट यानी 120 सेकंड में, ठीक है, 120 सेकंड में। तो आपको करना क्या है, ये जो किलोमीटर प्रति घंटा में आपका स्पीड है इसको भी मीटर प्रति सेकंड में बदल लेना है, ठीक है। चलिए बाद में इसको बदलते हैं। अब क्या है, देखिए आपके पास Distance है, ठीक है, ये रहा आपका Distance, ये रहा स्पीड और ये रहा टाइम, ये रहा आपके पास रिलेशन, ठीक है। इसी रिलेशन पर रखिए, आपका आंसर आ गया। चलिए मैं इसको रख के दिखाता हूँ आपको। देखिए इसका आंसर कितना इजीली आप निकाल सकते हैं उसी रिलेशन से। तो Distance था जो कि नाइन एल बाई फोर, ये Distance था, तो distance equal to speed into time. Speed क्या था आपका छत्तीस, ठीक है, लेकिन ये किलोमीटर प्रति घंटा, इसको मीटर प्रति घंटा बदलने के लिए पाँच बट्टा अट्ठारह, ठीक है, इंटू यहाँ पर क्या होगा, टाइम लिखेंगे, टाइम जो कि 120 सेकेंड। आप इसको सॉल्व कीजिए, आप इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए अट्ठारह दुगुने छत्तीस, ठीक है। आगे सॉल्व करेंगे तो देखिए ये कितना बार में कट जाएगा, अच्छा आगे सॉल्व कीजिए इसको तो आपका आ जाएगा इधर कितना, आ, इसको सॉल्व कीजिए तो आपका आ जाएगा नाइन एल, ठीक है, नाइन एल इक्वल टू कितना आ जाएगा, पाँच दुगुने दस, दस और इधर हो गया वन टू जीरो जीरो, दस और इसको गुना करेंगे तो और इंटू चार, ठीक है। अब देखिए आगे सॉल्व कीजिए तो आगे सॉल्व करेंगे जैसे ही तो एल इक्वल टू आपका कितना आ जाएगा, एल इक्वल टू आ जाएगा one two zero zero into four by nine, ठीक है। तो आगे सॉल्व कीजिए इसको, नौ से कटेगा, तीन से कटेगा, तीन तीन नौ और तीन चौक बारह, ठीक है। मतलब यहाँ पे कितना होगा, यहाँ पे चार गुना चार मतलब हो गया सोलह सौ, एग्जैक्टली कितना हो गया यहाँ पे सोलह सौ, ठीक है। सोलह सौ बट्टा कितना हो गया तीन, ठीक है। अब आगे देखिए तो एल इक्वल टू आपका कितना आ गया, एल इक्वल टू आ गया आपका सोलह सौ बट्टा तीन। आपसे क्या पूछा है, दूसरी Train की लंबाई पूछा है ना, जो कि पहला का पाँच बट्टा चार है, चार है। पहला को आपने क्या माना था एल, तो दूसरा कितना है इसका, इस एल का यानी पहला का पाँच बट्टा चार, तो एल तो आपका ये रहा। अब इसी का पाँच बट्टा चार आप निकाल दीजिए, ठीक है। तो देखिए चार से कटेगा चार चौक सोलह, ठीक है, यानी हो गया चार पंचे बीस, मतलब हो गया दो हज़ार बट्टा, अच्छा दो हज़ार बट्टा तीन, तीन से इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, आ, काटे ये आ जाएगा छियासठ, अच्छा छः सौ छियासठ पूर्णांक दो बट्टा तीन मीटर, ठीक है। ये हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका जो सेकंड वाला Train है, जो कि पहला Train का पाँच बट्टा चार है, वही जो होगा उसका Distance ये छः हज़ार छः सौ सॉरी छः सौ छियासठ पूर्णांक दो बट्टा तीन मीटर आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो बस इस सेशन में इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन में जहाँ पे मैं और भी important question plus important tricks को लेके आऊँगा। तब तक के लिए थैंक यू, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए।